नमस्ते दोस्तों, welcome back to crafting master. कैसे हो आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ बहुत ही बढ़िया होंगे। तो हो रहे होंगे शायद आप भी बोर, जैसे मैं हो रही थी बहुत ज़्यादा बोर। तो फिर मैंने सोचा क्यों ना कुछ DIY craft बनाए जाए, वो भी वेस्ट plastic बॉटल पड़ी थी मेरे सामने, तो मैंने सोचा क्यों ना इसे यूज़ करके ही कुछ वेस्ट बॉटल से कुछ क्राफ्ट आइडिया बनाया जाए, किया जाए कुछ क्राफ्टिंग। तो चलिए स्टार्ट करते हैं मिलके क्राफ्टिंग। तो इस क्राफ्ट के लिए हमें चाहिए क्या है? हमें चाहिए सबसे पहले एक plastic बॉटल, जूट रोप अगर हो आपके पास तो ठीक है, नहीं तो आप इसकी जगह पे कुछ और यूज़ कर सकते हैं, सीज़र, फेविकोल एंड कुछ कलर्स। तो सबसे पहले बॉटल को यहाँ से जो मिड वाला पार्ट है ना, वहाँ से हम कर लेंगे कट। तो ये जो वाटर वाली बॉटल होती है ये ईज़िली कट हो जाती है, तो इसको कट करना ज़्यादा मुश्किल नहीं है। तो सीज़र के हेल्प से पहले मैंने उसमें थोड़ा सा मार्क लगा लिया, फिर जब सीज़र अंदर एंटर कर ली तो ये बॉटल ईज़िली कट कर ली। कट करने के बाद जो नीचे वाला पार्ट है, जहाँ पे कैप होता है बॉटल का, वहाँ से लेके थोड़ा मिड तक, मतलब जितनी बॉटल अब है हमारे पास वहाँ से लेके मिड तक मैं ग्लू लगा के, फेविकोल लगा के जूट रोप को इसके अराउंड रैप कर दूँगी। सिंपली फेविकोल लगा के इसको रैप करते जाना, अच्छे से ये जूट रोप इस plastic बॉटल के ऊपर फिक्स हो जाएगी और बहुत ही हैवी और बहुत ही स्ट्रॉन्ग ये बॉटल बन जाएगी। ये देखिए, सबसे पहले हम सिंपली जूट जो जूट रोप है उसको इसके अराउंड रैप कर देंगे इस तरीके से। तो ये बहुत ही ईजिली हो जाती है। अगर आपके पास जूट रोप ना हो तो आप कोई भी रोप जो भी आपके पास हो उसका यूज़ कर सकते हैं। अगर कोई रोप नहीं है तो आप कोई फैब्रिक का भी यूज़ कर सकते हैं यहाँ पे, और फैब्रिक भी लगा सकते हैं। अब इसको मैंने यहाँ पे इस तरह से लगा दिया। ऊपर वाले पार्ट के ऊपर हम लगाएंगे कलर। तो ऊपर वाले पार्ट के ऊपर कलर लगाने से पहले मैंने बॉटल के चारों तरफ फेविकोल अच्छे से अप्लाई कर दिया। अब आप सोचेंगे कि कलर लगाने से पहले मैं फेविकोल क्यों अप्लाई कर रही हूँ, क्योंकि यहाँ पे मेरे पास जैसो नहीं था और जैसो के बिना अगर हम plastic आ, किसी भी plastic की चीज़ के ऊपर, कोई भी plastic बॉटल या फिर कुछ भी plastic की चीज़ के ऊपर अगर हम पेंट करते हैं बिना जैसो लगाए तो वो बहुत जल्दी उतर जाता है। तो मैं चाहती थी कि ये बॉटल पे से पेंट जल्दी ना उतरे, इसलिए मैंने पेंट लगाने से पहले फेविकोल की एक लेयर अप्लाई कर दी इसके ऊपर। और अगर आप चाहें तो फेविकोल को कलर के अंदर मिक्स करके भी अप्लाई कर सकते हैं। अब इस तरह से छोटे-छोटे से पॉलका डॉट्स बना लिए। फेविकोल लगाने के बाद पॉलका डॉट पूरी की पूरी बॉटल के ऊपर बना दिए इस तरह से। और बनने के बाद अब बॉटल के दोनों तरफ करेंगे होल, और होल करके दोनों तरफ हम जूट थ्रेड लगा देंगे और ये एक बहुत ही ब्यूटीफुल सा प्लांटर बन के रेडी हो गया।
और जो बॉटल का ऊपर वाला हिस्सा बच गया था उसे भी फेंकना नहीं है, उससे भी हम बनाएंगे एक और प्लांटर। चाहे तो आप इसे एज अ प्लांटर यूज़ कर सकते हैं, चाहे तो आप इसे as a pen stand use कर सकते हैं। फ़िलहाल के लिए मैंने तो इसे पेन स्टैंड की तरह यूज़ किया है। तो इस तरह से मैंने ये ईयर्स बना लिए और ईयर्स कट कर लिए। अब मैं ले रही हूँ वाइट एक्रेलिक कलर और इसमें मिक्स करूँगी फेविकोल, क्योंकि मैंने बताया है कि plastic से कलर जो है वो ईज़िली उतर जाता है, ईज़िली ना उतरे, इसलिए उसके अंदर फेविकोल मैंने यूज़ की है। अगर आपके पास जेसो हो तो आप पहले जेसो का एक कोट अप्लाई कर सकते हैं। फ़िलहाल मेरे पास जेसो नहीं थी इसलिए मैंने फेविकोल अप्लाई कर दी। अब मैं इसमें कुछ डिटेलिंग दे के इसे एक ब्यूटीफुल सी कैट में कन्वर्ट करेंगे हम इसे। तो जैसे आपको अच्छा लगे उस तरह से आप इसकी डिटेलिंग दे सकते हैं। मैं इससे आईज़ बना रही हूँ, नोज़ बना रही हूँ और कैट का माउथ बना रही हूँ। ब्यूटीफुल सी इसे कैट में मैं कर दूँगी कन्वर्ट। अब हम कैट की बना देते हैं हमारी बिल्ली मौसी की मूछें। तो अब उसकी बना रहे हैं नोज़ और इसी तरह से मेरी कैट बन के होगी ये रेडी। इसके लिए मैंने पिंक कलर बनाया है। पिंक कलर बनाने के लिए मैंने वाइट कलर में सिर्फ एक ड्रॉप रेड कलर डाला तो ये वाला पिंक शेड का कलर रेडी हो गया। अगर आप ज़्यादा डालेंगे तो ज़्यादा डार्क पिंक होगा, लेकिन मुझे एग्जैक्टली यही वाला पिंक चाहिए था इसलिए मैंने वो पिंक लगाया। अब जो बाकी का पिंक कलर बच गया था उसको मैंने बॉटल जो पहले प्लांटर बनाया था उसके नीचे वाले पार्ट के ऊपर अप्लाई कर दिया ताकि थोड़ा सा और अट्रैक्टिव लुक आए इसलिए।
और साइड में मैंने जूट रोप लगा के इसे हैंग कर दिया है और ये ब्यूटीफुल सा हैंगिंग प्लांटर बनके हो गया है रेडी। और अगर आपको ये हैंगिंग प्लांटर अच्छा लगा या कैसा भी लगा तो मुझे बताइए। आप इसमें लाइव प्लांट्स भी लगा सकते हैं। मैंने तो फ़िलहाल के लिए सिर्फ़ और सिर्फ इसमें लगाया है एक आर्टिफिशियल रोज़ ही, इसके अंदर आर्टिफिशियल फ्लावर्स ऐड कर दिए हैं और ब्यूटीफुल सा प्लांटर हो गया रेडी। इसे कहीं भी कहीं भी हैंग करिए और अपनी उस जगह की खूबसूरती को और भी एनहेंस कीजिएगा। अब ये देखिए हमारी क्यूट सी बिल्ली मौसी भी कितनी अच्छी लग रही है, बहुत प्यारी लग रही है। इसके अंदर डाल देते हैं हम अपने ब्रशेस। मैंने इसके अंदर अपने क्राफ्ट के जो ब्रशेस हैं, जो मेरा क्राफ्ट का सामान है वो डाल के रख दिया। आप इसके अंदर पेन डाल सकते हैं, इसे भी प्लांट स्टैंड की तरह यूज़ कर सकते हैं, इसके अंदर प्लांट लगा सकते हैं। तो प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा कैसी लगी आपको मेरी ये वीडियो। जब घर पे हो रहे हो बोर और सामने पड़ी कोई चीज़ भी नज़र आ जाए तो उसको भी कर देते हैं हम क्राफ्टिंग से कुछ बहुत ही बढ़िया। और अगर आपके पास भी हैं कुछ ऐसे ही आइडियाज़ तो प्लीज़ शेयर कीजिएगा मेरे साथ मेरे इंस्टा हैंडल के ऊपर, या फिर आप वीडियो के नीचे भी कमेंट कर सकते हैं। और अगर इंस्टा के ऊपर शेयर करना चाहते हैं तो हैंडल आपको मिल जाएगा यहीं स्क्रीन के ऊपर।
और अगर आपको अच्छा लगा मेरा आइडिया तो प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा और मेरी वीडियोस अगर अच्छी लगती हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा इसी तरह की और भी वीडियोस में। और अगर आपकी कोई सुजेशंस हैं या फिर आपके कोई आइडियाज़ है मेरे साथ शेयर करना चाहते हैं तो इंस्टाग्राम के ऊपर भी शेयर कर सकते हैं और नीचे कमेंट बॉक्स में भी बता सकते हैं। और अगर वीडियोस अच्छी लग रही हैं तो फैमिलीज़ और फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और प्लीज़ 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 सपोर्ट कीजिएगा और मुझे आगे बढ़ाइएगा। Please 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 thank you for your support. तो मिलते हैं अगली वीडियो में, बाय बाय।